गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स आपका स्वागत है केरियर लाइफ 247 यूटूब चैनल पे आज है 1 जून 2020 और आज हम लोग 1 जून का करेंट एफेर्स करेंगे आज की करेंट एफेर्स से कुछ हम लोग MCQ डिसकस करेंगे और इन MCQ से रिलेटर जितने भी important statics होंगे वो सभी को हम लोग डिसकस करेंगे तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो को last तक देखें लास्ट में मैं आपसे question पूछेंगे और उसका answer आपको comment box में बताना है आज की वीडियो का PDF आप लोगों को टेलिग्राम चैनल पे अब लेवल करा दिया जाएगा और इस टेलिग्राम चैनल का link मैंने नीचे description box में दे दिया है आप उस link को click करके आज की वीडियो का PDF डॉनलोड कर सकते हैं फ्रेंड्स अगरा आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हूँ चाये वो bank हो, SAC हो, या railway हो, या फिर कोई अधर state का exam हो इस सारी exam के लिए ये current affair काफी important होने वाला है फ्रेंड्स अगरा भी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो मेरे चैनल को जरूर subscribe कर लें और इस bell icon का बटन जरूर दबाएं जिससे मेरी upcoming वीडियो की notification आपको मिलती रहे तो चलिए start करते हैं इस session को आज का मेरा first question है हाली में विशु तमबाकू निसेद दिवस कम मनाया गया है वैन इस world not to back or day celebrated तो इस दिवस को celebrate किया गया है 31 माई को तो इसका answer हो जाएगा C पर तेक वर्स 31 माई को विशु तमबाकू निसेद दिवस मनाया जाता है फ्रेंड सब ये जो विशु तमबाकू निसेद दिवस है यानि world not to back or day है इसको मनाया क्यों जाता है इसको मनाया जाता है तमबाकू की हानिकारक परभावों के बारे में लोगों में जावरूपता फैलाने के लिए next question है हाली में विशु के सबसे अधीक बेतन पाने वाले athlete कौन बने है who has recently become the world's highest paid athlete तो ये है Roger Federer तो इसका answer हो जाएगा B अभी Roger Federer है जो विशु के सबसे अधीक बेतन पाने वाले athlete बन गए friends जो अभी force का जो सूची जारी किया गया था उसमें Roger Federer है जो 106.3 million dollar की कमाई के साथ इस सूची में सबसे उपर है और इस सूची में विराट कोली है जो 26 million dollar की कमाई के साथ 66th rank पे है कितना rank पे है 66th rank पे है next question है हाली में oriental insurance के नए cmd के रूप में किने नुख किया गया है who has been appointed as the new cmd of oriental insurance तो यह है SN Rajeswariji जी तो इसका answer हो जाएगा A अभी SN Rajeswariji को oriental insurance के नए cmd के रूप में नुख किया गया है फ्रेंड्स इन्होंने किनका स्थाल लिया है तो इन्होंने स्थाल लिया है A.V. Girija कुमार का किनका A.V. Girija कुमार का अब A.S.N. Rajeswariji जी है जो oriental insurance के नए cmd नुख किये गया है तो हम लोग oriental insurance से कुछ related status देख लेते हैं अब हम लोग जानते हैं oriental insurance के बारे में oriental insurance का formation कब हुआ था 12 September 1947 में कब हुआ था 12 September 1947 में oriental insurance का headquarter का है इसका headquarter है New Delhi और अभी जो oriental insurance के newly appointment में जो cmd है उनका नाम क्या है S.N. Rajeshwari जी क्या नाम है S.N. Rajeshwari Next question है हाली में किस university के सुधकरताओं ने COVID-19 से बचाओ के लिए पहला multi-purpose algae अधारित respirator oxygeno विक्सित किया है Researchers of which university have developed the first multi-purpose algae-based respirator oxygeno to protect against COVID-19 तो यह है lovely professional university तो इसका answer हो जाएगा C अभी lovely professional university के सुधकरताओं ने COVID-19 से बचाओ के लिए पहला multi-purpose algae अधारित respirator oxygeno विक्सित किया है अभी COVID-19 से लडाई के दोरान मास्ट पाहने के कारण बहुत से लोगों को सांस लेने में प्रॉब्लम हो रहा था तो इसी को ध्यान में रखते हुए पंजाब की lovely professional university ने इस oxygeno को बिक्सित किया है फ्रेंड जो यह oxygeno respirator है यह सत्ता पर बैक्टरिया या अनिपर्दुसकों को बढ़ने से रोगता है इसमें एक खासियत है कि यह oxygen से युक्त सुधावा देती है जो मुख रूप से अस्थमा के मरी जो एबंग उन लोगों के लिए फायदे मन्द है जिने मास्क पारने से सांस लेने में अस्विधा होती है नेक्ट कोस्चन है हाली में किस राजी ने गाव में रोजगार की अफसर पैदा करने के लिए तीन सो करोर रुपे के विशेश पैकेज की घोशना की है विच स्टेट है जे नौस्ट अ स्पेशल पैकेज ओफ थ्री हंड्डेट करोर रुपीज for creating employment opportunities in the village तो यह तमिलाडू तो इसका एंसर हो जाएगा दी अभी तमिलाडू राज जी ने गाउं में रोजगार की अफसर पैदा करने के लिए 300 करोर रूपे के विशेश पैकेज की घोशना की है अभी जो भी स्रमिक अपने गाउं पापस लोट रहे हैं उन लोगों को गाउं में ही रोजगार एब लेवल कराने के लिए तमिलाडू राज जी ने इस बी स्येश पैकेज की घोशना की है ट्रेंड सब इस पैकेज का घोशना किया है तमिलाडू राज सरकार ने तो हम लोग तमिलाडू से रिलेटेड कुछ स्टैटिस देख लेते हैं अब हम लोग जानते हैं तमिलाडू के बारे में तमिलाडू का फॉर्मेशन कब हुआ था? 1st November 1956 में कब हुआ था? 1st November 1956 में तमिलाडू का कैप्टल क्या है? चेनई तमिलाडू में डिश्टी कितने है? 38 और अभी प्रेजेंट टाइम में तमिलाडू के CM कौन है? इडा पढडी के पलानी स्वामी क्या ना में उनका? इडा पढडी के पलानी स्वामी और अभी प्रेजेंट टाइम में तमिलाडू के गवर्नर कौन है? नेस्ट कोस्चन है हाली में देश के कितने राज्यों एवं केंद्र सासित प्रदेशों में वन नेशन वन रासन कार्ड की वेवस्था को लागू किया जाएगा तो यह है 20 तो इसका एंसर हो जाएगा C अभी कोरोना बैरस महमारी के कारण 1 जून से देश में वन नेशन वन रासन कार्ड की वेवस्था को लागू किया जाएगा और इसकी सुरवात होगी जो 20 राज्यों और किंद्र सासित प्रदेशों से होगी फ्रेंड्स इससे पहले एक जन्वरी को देश के 12 राज्यों में इस वेवस्था को लागू किया जाएगा फ्रेंड्स अभी जो योजना है वन नेशन वन रासन कार्ड इस योजना के तहत देश के गरीबों को किफायती कीमत पे रासन एबलेबल कराया जाएगा और इस वेवस्था के लागू होने के बाद पूरे देश में कहीं भी सस्ती कीमत पे अनाज लिया जा सकता है नेक्ट कोस्चन है हाली में केंड्र सरकार ने किस राज्य में जल जीवन मिशन के कर्यानवन के लिए 445 करों रूपे की मंजूरी दी है तो यह 36 गर तो इसका एंसर हो जागा A 2024 तक देश के परतेक ग्रामिन परिवार को पीने योग पानी अबलेबल कराना फ्रेंड से इस योजना का इस्टीमेट है 3,60,000 करों रूपेज कितना है 3,60,000 करों रूपेज अब इस मंजूरी को दिया गया है 36 गर राज सरकार के द्वारत हम लोग 36 गर से रिलेटेड कुछ स्टाइटिस देख लेते हैं अब हम लोग जानते हैं 36 गर के बारे में 36 गर का फॉर्मेशन कब हुआ था 1st November 2000 कब हुआ था 1st November 2000 36 गर का कैप्टल क्या है राइपूर 36 गर में डिश्टी कितने है 28 कितने है 28 और अभी प्रेजेंट टाइम में 36 गर के चीफ मिनिस्टर कौन है भूपेश बगेल क्या नामें उनका भूपेश बगेल और अभी प्रेजेंट टाइम में 36 गर के गवर्नर कौन है अनुसुया उईके क्या नामें उनका अनुसुया उईके 36 गड़ में legislative assembly seat कितना है 90, 36 गड़ में लोग सभा का seat कितना है 11 और राज सभा का seat कितना है 5 Next question है चीन अपना पहला मंगल मिशन जुलाई में launch करेगा उसका नाम क्या है चीन विल लॉंच इस फर्स्ट मार्स मिशन इन जुलाई वाटी जिट्स नेम तो यह है 93 फर्स्ट तो इसका answer हो जाएगा B चीन है जो अपना पहला मंगल मिशन जिसका नाम है 93 फर्स्ट उसको launch करेगा जुलाई में और इस 93 वन मिशन को एक long march 5 rocket से launch किया जाएगा फ्रेंड्स अगर चीन को इस मिशन में success मिलता है तो USSR और संजुक्त राज अमेरिका के बाद एक मंगल लेंडिंग प्राप्त करने वाला चीन है जो तीसरा देश बन जाएगा अब इस मंगल मिशन को launch करेगा चीन तो हम लोग चीन से related कुछ स्टैटिस देख लेते हैं अब हम लोग जानते हैं चीन के बारे में चीन का capital क्या है विजिंग चीन की currency क्या है रेनमीन भी क्या है रेनमीन भी चीन का language कौन सा है चाइनीज और अभी present time में चीन के president कौन है सी जिन पिंग क्या नहीं है उनका सी जिन पिंग नेक्स्ट कोस्टन है हाली में किस राज सरकार के द्वारा राजी स्वास्त रजिस्टर लॉंच किया गया है तो यह करनातक तेस का answer हो जाएगा D अभी करनातक राज सरकार के द्वारा राजी स्वास्त रजिस्टर को लॉंच किया गया है और यह जो राजी स्वास्त रजिस्टर है इसको launch किया गया है COVID-19 के कारण इस रजिस्टर में राजी के सभी नागरिकों के नाम होंगे और उन सभी नागरिकों से जुड़े data को collect किया जाएगा अब इस राजी स्वास्त रजिस्टर को launch किया गया है करनाटक राज सरकार के द्वारा तो हम लोग करनाटक से related कुछ status देख लेते हैं अब हम लोग जानते हैं करनाटक के बारे में करनाटक का formation कब हुआ था 1st November 1956 में कब हुआ था 1st November 1956 में करनाटक का capital क्या है Bangaluru पर अभी present time में करनाटक के governor कौन है बजू भाई वाला क्या नाम उनका बजू भाई वाला करनाटक में legislative assembly seat कितना है 224 कितना है 224 करनाटक में legislative council है 75 करनाटक में लोग सभा का seat कितना है 28 और करनाटक में राज सभा का seat कितना है 13 Next question है JP Morgan South Asia और South East Asia के नए अध्यच के रूप में किन है नूट किया जाएगा Who will be appointed as the new president of JP Morgan South Asia and South East Asia तो यह है लियोपूरी तो इसका answer हो जाएगा D अभी लियोपूरी को JP Morgan South Asia और South East Asia का नए अध्यच के रूप में नूट किया जाएगा फ्रेंड्स यह किनका स्थान लेंगे तो यह स्थान लेंगे कलपना मोरपारिया का किनका कलपना मोरपारिया का पर अभी प्रेजेंट टाइम में JP Morgan के CEO कौन है जेमी डीमन नेर्ट कोस्चन है हाली में BCCI ने किस किरकेट खिलारी को राजिव गांधी खेल रत्न के लिए नमांकित किया है तो यह है रोहित सर्मा तो इसका एंसर हो जाएगा D अभी रोहित सर्मा को BCCI ने राजिव गांधी खेल रत्न के लिए नमांकित किया है अभी इस पुरुषकार का नमांकन किया गया है BCCI के द्वारा तो हम लोग BCCI से related कुछ स्टैटिक्स देख लेते हैं अब हम लोग जानते हैं BCCI के बारे में BCCI का फुल फॉम क्या होता है Board of Control for Kirkate in India क्या होता है Board of Control for Kirkate in India BCCI का फॉर्मेशन कब हुआ था 1928 में कब हुआ था 1928 में BCCI का हैडुकार का है वानखेडे स्टेडियम मुंबई और अभी प्रेजेंट टाइम में BCCI के प्रेजिडेंट कौन है सौरफ गॉंगली क्या नाम उनका सौरफ गॉंगली नेक्स्ट कोश्चन है हाली में कैप जेमिनी गुरूप के CEO के रूप में किन्हें नुक्त किया गया है Who has been appointed as the CEO of कैप जेमिनी गुरूप recently तो यह है एमान इज्जत तो इसका अंसर हो जाएगा B अभी एमान इज्जत को कैप जेमिनी गुरूप का CEO appoint किया गया है फ्रेंड्स यह किनका स्थान लेंगे तो यह स्थान लेंगे Paul Hermelin का Next question है हाली में IMF ने COVID-19 के लिए बांगलादेश को कितना मिलियन डॉलर की अपातकालिन वितिय सहायता को मंजूरी दी है Recently IMF has approved how much million dollar emergency financial assistance to Bangladesh for COVID-19 तो यह है 732 मिलियन डॉलर तो इसका अंसर हो जाएगा B अभी IMF ने COVID-19 के लिए बांगलादेश को 732 मिलियन डॉलर की अपातकालिन वितिय सहायता को मंजूरी दी है इस वितिय सहायता से बांगलादेश को उसके भुकतान, संतुलन और राजकोशिय जरूरतों को पूरा करने में हैल्प मिलेगा इससे पहले NDB ने कोरोना महामारी से पटने के लिए बांगलादेश को 500 मिलियन डॉलर की सहायता परदान की थी इस कोस्टन से रिलेटेड हम लोग कुछ स्टैटिस देख लेते हैं अब हम लोग जानते है IMF के बारे में IMF का फूल फॉर्म क्या होता है International Monetary Fund क्या होता है International Monetary Fund IMF का फॉर्मेशन कब हुआ था 27 दिसंबर 1945 में IMF का हेड़काटर का है Washington DC IMF में Member Countries कितने है 189 कितने है 189 Countries और अभी Present Time में IMF के MD कौन है Crystalina Georgieva क्या नमें उनका Crystalina Georgieva अब हम लोग जानते है बांगलादेश के बारे में बांगलादेश का Capital क्या है धाका बांगलादेश की Currency क्या है टका बांगलादेश में Language कौन सा बोला जाता है Bengali और अभी Present Time में बांगलादेश के President कौन है अब्दूल हमीद क्या नमें उनका अब्दूल हमीद और अभी Present Time में बांगलादेश की प्राइम मिनिस्टर कौन है सेख हसीना क्या नाम है उनका सेख हसीना नेक्ट कोच्चन है हाली में किस राज सरकान ने मुफ्थ इंटरनेट परियोजना के फॉन शुरू करने का गोशना किया है तो यह है केरल तो इसका एंसर हो जाएगा अभी केरल राज सरकान ने मुफ्थ इंटरनेट परियोजना शुरू करने का गोशना किया है उसका नाम क्या है के फॉन का फूल फॉर्म क्या होता है इसका फूल फॉर्म होता है केरल फाइबर ऑप्तिक नेटवर्क क्या होता है पीस में और इस परियोजना का जो टोटल इस्टीमेट है वो है 1500 कडोड अब हम लोग लास्ट वीडियो का कोस्टन का अंसर देख लेते हैं हम लोग का क्या कोस्टन था हाली में किस राजी ने रोजगार सेतु योजना शुरू की है वीच स्टेट है जो स्टार्टेट दरोजगार सेतु अस्कीम तो इसका ओप्सन था 36 गड़, गुजरात, महाराष्ट और मद्ध परदेश तो ये है मद्ध परदेश तो इसका अंसर हो जाएगा D अभी मद्ध परदेश राज ने इस योजना को सुरू किया है और उसका नाम क्या है रोजगार सेतु योजना Most of students ने इसका अंसर सही बताया है तो आप इसी तरह आपना अंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहें आप लोगों के लिए आज का कोश्चन है हाली में किसने ब्रिक्स के टैक्स प्रादिकारियों के परमुखों की बैठकी में जवानी की है Recently who hosted the meeting of heads of tax authorities of BRICS इसका option है ब्राजील, भारत, चीन और रूस तो इसका अंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तेसे लाइक और सेर जरूर करें थैंक्स पर वाचिंग